क्या आपने कभी किसी बंदर को कुत्ते बिल्ली चूहे या फिर किसी गाई के तरह मरा हुआ देखा है नहीं देखा होगा क्योंकि नॉमली मरने वाले बंदरों की मौत कोई नहीं देख सकता और ऐसा इसलिए क्योंकि उन्हें अपनी मौत की तारिक का पता एक हफ़ते पहली लग जाता है ऐसी में बंदर एक हफ़ते पहले से ही एक सुरक्ष स्थान चुन लेते हैं और बिना किसी भोजन या पानी के चुपचाप बैटकर एक सब्धा तक तपस्या करते हैं और ये बात बिल्कुल सच है कि जब एक बंदर बनने वाला होता है तो वो चुपचाप अ भी रुप से घायल हो जाता है और सड़क पर ही मर जाता है तो उसके शरीर को रिष्टेदार खसीट कर दीमक के पास उसका भोजन बनने के लिए तब तक छोड़ देते हैं जब तक कि उसका शरीर गायब ना हो जाए और पता है आपको ऐसा क्यों होता है दरसल त्रेता यु कि वानरों को जब भी मृत्यू आए तो उन्हें इस बात का पहले से ही पता चल जाए और ऐसा इसलिए ताकि वो मृत्यू से पूर्व तपस्या कर श्रीराम की भक्ती में लीन हो जाए मृत्यू के समय उनके मुक पर राम नाम हो जिससे वो राम चरणों में स्थान पाए व कर दो